फिनाले से पहले टिकट टू फिनाले लेकर फिनाले वीक में पहुँचे एक CONTESTANT को एक बड़ा झटका लगने वाला है। चलिए आइए बताती हूँ क्या है पूरी बात, लेकिन उससे पहले स्वागत है आप सभी का Film Window में। मैं हूँ अदिति शर्मा और अगर मुझे नहीं किया है इंस्टाग्राम पर फॉलो तो जल्दी से कर लीजिए। अदिति पीहू के नाम से मौजूद हूँ, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो भाई बिग बॉस के घर में इस बार पाँच नहीं सात, जी हाँ खबरें कुछ इस तरह की हैं कि सात CONTESTANT पहुँचेंगे फिनाले वीक में। अगर इस बार बिग बॉस का बस चलता तो टॉप टेन रखते हैं ना, और मतलब पाँच को एक साथ फिर बाहर निकालते, उसके बाद एक एक करके निकालते, उसके बाद विनर बनाते, मतलब दिक्कत ही कोई नहीं है, आराम से सारी चीजें चल रही हैं, है ना। शो का फॉर्मेट चाहे जैसा मर्जी रहा हो पहले का, इस बार बिग बॉस अपने हिसाब से गेम खेल रहे हैं। तो आपको बता दूँ कि एक रिपोर्ट सामने आई है जर्नी वीडियोस को लेकर, जहाँ पर सबसे लंबी जर्नी वीडियो बताई जा रही है प्रतीक सहजपाल की। जी हाँ, 25 मिनट्स की ये जर्नी वीडियो जो है रहने वाली है। उसके बाद 20 मिनट की जर्नी वीडियो निशांत भट्ट की रहने वाली है। शमिता शेट्टी की 19 मिनट की जर्नी वीडियो है, करण कुंद्रा की 17 मिनट की और तेजस्वी प्रकाश की भी 17 ही मिनट की जर्नी वीडियो है। अब आप सभी को बता दूँ कि प्रतीक की आप सभी ने देख लिया कि जर्नी वीडियो सबसे लंबी रहने वाली है, लेकिन इन कंटेस्टेंट्स में से एक CONTESTANT जो है वो मिसिंग है, और वो कौन है भाई, जो सबसे पहले जिनको थाली में परोसकर टिकट टू फिनाले मिल गया था, उनका नाम है राखी सावंत। तो राखी सावंत को एक बड़ा झटका बिग बॉस देंगे, जो अब तक घर के अंदर राज करती आ रही हैं, बिग बॉस के घर के अंदर जब से आई हैं। इस बार तो भाई मजे रहे राखी सावंत के, कुछ उनको इतना कुछ झेलना नहीं पड़ा है। तो राखी सावंत की जर्नी वीडियो शायद से नहीं दिखाई जाने वाली। जी हाँ, इस रिपोर्ट के हवाले से अगर देखा जाए तो ऐसा ही लग रहा है कि राखी सावंत की जर्नी वीडियो नहीं दिखाई जाएगी। रश्मि और राखी जो है वो पहले ही बाहर हो जाएँगी और फिर जो है रेस में बचेंगे प्रतीक, निशांत, शमिता, करण और तेजस्वी। आप लोगों को क्या है इस पर कहना, कमेंट में जरूर बताइए।